Hello guys, welcome back to my channel Smartiee zone. So guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार पुलिस कांस्टेबल 2021 के बारे में। इसकी सभी शिफ्ट की एग्ज़ाम यहाँ पर ओवर हो चुकी है। टोटल इसमें 8416 वैकेंसी है। तो यहाँ पर हम बात करेंगे कि इसकी कट ऑफ क्या जा सकती है यहाँ पे, और आपके एग्ज़ाम में लेवल क्या थी, अटेंडेंस यहाँ पर कितना लगा है और कितने नंबर वाले को यहाँ पर फिजिकल की तैयारी शुरू कर देनी चाहिए, उसके बारे में बात करेंगे। तो यहाँ पर इसके 2 दिनों में एग्ज़ाम कंडक्ट कराई गई है। एक तो यहाँ पर आपका 14 मार्च को हुआ है, दूसरा आज यानी कि 21 मार्च को इसका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया गया है। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर हमें ये सबसे पहले समझना है कि टोटल कॉम्पिटिशन लेवल यहाँ पर कितना है, अटेंडेंस कितना है, और बात करें एग्ज़ाम में धांधली की कि एग्ज़ाम में धांधली हुआ है नहीं हुआ है। तो देखो यहाँ पर 101% एग्ज़ाम में धांधली हुई है, ठीक है। 100 में से 101% यहाँ पर एग्ज़ाम में धांधली हुई है। जो आपका 14 मार्च को एग्ज़ाम था उसका भी पेपर वायरल हुआ था, और जो कि मैंने आपको दिखाया था, ठीक है। अभी भी मेरे पास है, देख लो यहाँ पे, ये है पेपर वायरल हुआ था, ठीक है। ये देख सकते हो, आंसर शीट है। तो ये यहाँ पर वायरल हुआ था, फेसबुक पेज पे आपको यहाँ पर ये देखने को मिला था। आरजेडी ने ये पोस्ट करा था, ठीक है, ये देख सकते हो। तो यहाँ पर क्या है कि सिर्फ आरजेडी ने पोस्ट नहीं करा, बहुत सारे लोगों के ग्रुप में भी आया है, ठीक है। और जो क्वेश्चन है बिल्कुल यहाँ पर सेम है। जो 14 मार्च को यहाँ पर क्वेश्चन वायरल हुआ वो भी सेम है, और जो आपका 21 मार्च को वायरल किया गया है, ठीक है, यानी कि आज भी एग्ज़ाम से पहले ही 9 बजे से ही वायरल होना स्टार्ट हो गया था, और बहुत सारे लोगों को यहाँ पर ग्रुप में भेजा गया क्वेश्चन, तो वो भी बिल्कुल सही सही क्वेश्चन है। आज के भी जो क्वेश्चन वायरल हुए वो भी बिल्कुल सही है, ठीक है। आप किसी से भी पूछ लो, जो क्वेश्चन है वो बिल्कुल यहाँ पर सेम है। तो अगर कोई आपको बोलता है कि एग्ज़ाम में धांधली नहीं हुई है, तो इस बात में उतनी ही सच्चाई है जितना कि मोदी जी जॉब के बारे में बोलते हैं, ठीक है। तो यही कुछ यहाँ पर सिचुएशन है। तो एग्ज़ाम में धांधली हुआ है, लेकिन धांधली कुछ बड़े लेवल पे अभी तक नहीं देखने को मिला है। जहाँ तक धांधली हुआ तो है, लेकिन एक बड़े लेवल पे नहीं हुआ है। तो कट ऑफ के बारे में बात करेंगे, उसको यहाँ पर कंसिडर ज़रूर से करेंगे कि आपकी जो धांधली हुई है उसके बेसिस पे यहाँ पर कट ऑफ कितना बढ़ेगा। क्योंकि अगर यहाँ पर देखो एग्ज़ाम लेवल क्या था, बहुत ज़्यादा हार्ड था। तो अगर आपका यहाँ पर धांधली नहीं होता एग्ज़ाम में, तो जो आपके यूआर की कट ऑफ मेल कैंडिडेट की 50 से ऊपर नहीं जाती, जिस लेवल का एग्ज़ाम हुआ है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें। तो सबसे पहले यहाँ पर ये जान लो कि यहाँ पर टोटल वैकेंसी कितनी है। टोटल यहाँ पर है 8416, और इसके यहाँ पर कितने गुना कैंडिडेट बुलाए जाएंगे, तो इसके यहाँ पर 5 गुना कैंडिडेट आपके फिजिकल में बुलाए जाएंगे। 5 गुना यानी कि कितने कैंडिडेट बुलाए जाएंगे, 42,000, ठीक है, 42,075 कैंडिडेट फिजिकल के लिए सेलेक्ट होंगे। अभी हम बात करें यहाँ पर तो टोटल फॉर्म फिलअप यहाँ पर कितनी है, तो टोटल फॉर्म फिलअप यहाँ पर 11,25,000 है, ठीक है। ये आपका यहाँ पर टोटल कैंडिडेट बुलाए जाएंगे फिजिकल के लिए 42,075, आपको याद रखना है। आगे हम बात कर लेते हैं यहाँ पर फॉर्म फिलअप की, तो 11.25 लाख आपका यहाँ पर फॉर्म फिलअप हुआ है।
और इसके यहाँ पर 90% अटेंडेंस लगी है, ठीक है। इतना जो आपको ये डाटा दिख रहा है इसके 90% अटेंडेंस यहाँ पर एग्जाम में लगी है। 90% मतलब क्या हुआ, यानी कि 10 लाख, ठीक है। 10 लाख कितने अटेंडेंस लगे, 10,12,500 अटेंडेंस यहाँ पे लगे हैं अभी तक जो डाटा है उसके बेसिस पे, ठीक है। 10,12,500 यहाँ पर कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिया। कल यहाँ पर न्यूज़पेपर में आएगा, बिल्कुल यहाँ पर क्लियर होगा कि कितने यहाँ पर कैंडिडेट ने एग्ज़ाम दिए हैं, ठीक है। ये अप्रॉक्स डाटा है, इतना आपका यहाँ पर कैंडिडेट अपेयर हुए हैं एग्ज़ाम में। अगर हम कंपटीशन लेवल की बात करें, ठीक है, तो हम अगर यहाँ पर ऐसे देखें कि जो आपका ये डाटा है 10,12,500, ठीक है, ये आपका डाटा है। तो यहाँ पर अगर हम इसको डिवाइड कर देते हैं किससे, जितना टोटल आपका यहाँ पर कैंडिडेट सेलेक्ट किए जाएंगे फिजिकल के लिए, तो कितना है 42,075 यहाँ पर टोटल कैंडिडेट है। अगर यहाँ पर आप डिवाइड करोगे तो एक सीट पे यहाँ पर कितने कैंडिडेट आएंगे, एक सीट पे यहाँ पर 24 कैंडिडेट हैं, ठीक है, जो कि यहाँ पर इस एग्ज़ाम में फ़ाइट कर रहे हैं, ठीक है, फिजिकल में जाने के लिए। तो ये जो मैं कट ऑफ आपको बताऊंगा ये इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करने के लिए, यानी कि फिजिकल में जाने के लिए कट ऑफ है। ये आपका टोटल कॉम्पिटिशन लेवल हो गया। अब एक और चीज़ है यहाँ पर कि एग्ज़ाम का लेवल कैसा था, तो एग्ज़ाम का लेवल हार्ड था, ठीक है। ये तो अब यहाँ पर सभी लोगों को पता है कि एग्ज़ाम का लेवल क्या था, हार्ड था, ईजी नहीं आया, पेपर बहुत हार्ड था। अगर धांधली नहीं होती तो 50 के आसपास ही आपका अराउंड यहाँ पर कट ऑफ रह जाती, ठीक है। अगर धांधली नहीं होती तो इस हद तक यहाँ पर पेपर आपका हार्ड था। अगर इन सारे के बेसिस की बात करें, जो आपका एनालिसिस मैंने अभी तक आपको करके दिखाया है उसके बेसिस से बात करें, तो जो आपकी कट ऑफ है, अगर हम धांधली वाला जो पार्ट है उसको कंसीडर करें एक बड़े लेवल पर नहीं, क्योंकि बहुत सारे ऐसे भी कैंडिडेट हैं जो बता रहे हैं कि क्वेश्चन तो पहुंचा है लेकिन बहुत कम लोगों के पास पहुंचा है, ठीक है, तो बहुत कम लोगों के पास पहुंचा। अगर उसके बेसिस पर हम देखें, एक बड़े लेवल का अगर धांधली होगा ना, तो कोई भी आपको ये एग्जैक्ट कट ऑफ नहीं बता सकता आपका कट ऑफ क्या जाएगा, क्योंकि उसमें कट ऑफ तो ऐसे भी बिहार पुलिस जारी नहीं करती, ठीक है। तो अगर हम बात करें कि एक छोटा मोटा मान लो कि यहाँ पर धांधली हुआ लेकिन उतना बड़ा लेवल पर नहीं हुआ, उसके बेसिस पर अगर चलो तो जो आपकी यूआर की कट ऑफ है वो यहाँ पर कितनी रहेगी, वो 62 से लेके 68 के बीच में रहेगी। ये धांधली होने के बाद है, ठीक है, धांधली हुई है ये बात आप मान लो 100% हुई है, तो ये आपके यहाँ पर 62 से लेकर 68 के बीच कट ऑफ है। अगर आपके इतने मार्क्स आएंगे तो आप फिजिकल के लिए बिल्कुल यहाँ पर तैयार हो जाओ, ठीक है, क्योंकि देखो यहाँ पर कट ऑफ जाना ही थोड़ा बहुत यहाँ पर हाई जाएगा ही, लेकिन लेवल ऑफ एग्जाम ऐसा था कि 50 में ही आपका सिलेक्शन हो जाता है, लेकिन जो धांधली हुई है उसके बेसिस पे अगर उसको यहाँ पर कंसिडर करोगे तो डेफिनेटली इतना कट ऑफ जाएगा। और अगर नहीं हो, अगर आपका रिजल्ट आएगा तो आपको समझ में आएगा कि धांधली हुई है कि नहीं, अगर नहीं होगी तो 50 के अंदर आपका सिलेक्शन होगा, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान में रखना। तो ये मैंने कट ऑफ बनाया है, 62 से लेकर 68 के बीच आपका यूआर का रहेगा। ओबीसी की बात करें OBC की जो कट ऑफ है यहाँ पर 58 से लेकर 62 के बीच रहने वाला है, ठीक है। ये OBC के कट ऑफ है। EWS की बात कर लें, ये मेल कैंडिडेट की मैं बता रहा हूँ, ठीक है, फीमेल की भी बात करेंगे। EWS की बात कर लें तो यहाँ पर 55 प्लस आपकी यहाँ पर कट ऑफ रहेगी। वहीं EBC की बात करें तो EBC की जो कट ऑफ है यहाँ पे वो आपके यहाँ पर 55 प्लस ही रहेगी, ठीक है। ज़्यादा डिफरेंस यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। SC और ST की बात कर ले, देखो दोनों की यहाँ पर हम बात करते हैं तो दोनों की यहाँ पर लगभग सेम रहेगी। अगर आप दोनों में ही, ठीक है, SC और ST candidate हो तो अगर आप यहाँ पर 46 प्लस कर रहे हो तो डेफिनेटली आपका यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा। 46 प्लस अगर आपके मार्क्स आएंगे तो बिल्कुल आपका सिलेक्शन हो जाएगा। तो इतना इतना अगर आपका स्कोर आएगा तो कंफर्म आपका सिलेक्शन होगा। आप फिजिकल की तैयारी में अभी से ही लग जाओ, फिजिकल आपका यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। तो अब धांधली करने का अलग अलग यहाँ पर तरीका आ गया। पहले स्कॉलर बैठाया जाता था, लेकिन बहुत सारे लोग पकड़े गए, ठीक है, फिजिकल में बहुत सारे लोग पकड़े गए। तो अब यहाँ पर पेपर वायरल हो रहा है और आपका यहाँ पर नंबर बढ़ रहा है, ठीक है। तो इसके 2-3 तरीके हैं, मैं आपको बताऊंगा अभी क्या क्या ऑफर आए हैं कैंडिडेट के पास। एक अलग से वीडियो बना के बता दूंगा कैसे कैसे यहाँ पर सेटिंग अभी कराया जा रहा है उसके बेसिस पे। अगर आप फीमेल कैंडिडेट की एक सेफ स्कोर की बात कर ली जाए कि क्या यहाँ पर सेफ स्कोर रहने वाला है, तो कोई यूआर कैंडिडेट की अगर हम बात करें तो 55 प्लस अगर आप कर देते हो तो बिल्कुल आपका सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। 55 प्लस अगर आपके स्कोर आ जाते हैं बिल्कुल आपका यहाँ पर कंफर्म सिलेक्शन हो जाएगा। अगर हम OBC की बात करें तो यहाँ पर 50 प्लस जिनके भी है उनके सिलेक्शन यहाँ पर कंफर्म है। EWS और EBC की बात कर ले, 48 प्लस अगर आप करके आते हो, EBC और EWS, ठीक है, 48 प्लस अगर आपके स्कोर आते हैं बिल्कुल आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा अगर आप एक फीमेल कैंडिडेट हो तो। SC और ST की बात कर लें, ठीक है, SC और ST की बात कर लें, यहाँ पर अगर 45 प्लस भी करते हैं बिल्कुल आपका यहाँ पर सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि लेवल ऑफ एग्ज़ाम देखें तो बहुत हार्ड था, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो धांधली हुई है उसके वजह से आपकी जो कट ऑफ है वो थोड़ी बहुत यहाँ पर इंक्रीज़ करेगी, जैसे कि हर साल होता है, ठीक है। अगर हर साल की बात करें तो हर साल यहाँ पर पेपर आपका वायरल हो जाता है। तो ये जो धांधली का मामला है वो हर साल आता है, चाहे आपका किसी का भी एग्ज़ाम हो, चाहे आप देख लो बिहार दरोगा का एग्ज़ाम हो, ESI का एग्ज़ाम हो गया, तो हर साल यहाँ पर ये मामला सामने आता है और इस पर कुछ होता नहीं है, चाहे गवर्नमेंट कोई एक्शन नहीं लेती है बिल्कुल भी। आप देखो यहाँ पर तो ये बढ़ता ही जा रहा है, ऐसा नहीं कि ये कम रहा है, ये बढ़ता ही जा रहा है, हर साल ऐसा हो रहा है। कट ऑफ जारी नहीं किया जाता। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि कट ऑफ जारी नहीं किया जाता। अगर कट ऑफ जारी किया जाता तो यहाँ पर इस पर क्वेश्चन मार्क ज़रूर से आता कि इतना कट ऑफ कैसे गया अगर कैंडिडेट के अटैम्प्ट कम थे तो, ठीक है। मेन यही रीज़न है जिसके लिए जो बिहार पुलिस है वो कभी भी कट ऑफ जारी नहीं करता है कि आपके यहाँ पर कट ऑफ कितनी गई है, कभी भी जारी नहीं करता कांस्टेबल की अगर हम बात करें तो, ठीक है। तो ये कुछ यहाँ पर इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन है। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी और वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आगे जो भी अपडेट होगा मैं सबसे पहले आपको यहाँ पर दूंगा, तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने दोस्तों में। गाइस तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.